पिछले कुछ साल तो Bollywood की हालत भी बहुत ज़्यादा बेकार रही थी, लेकिन फिर से जवान और एनिमल जैसी मूवीज़ की वजह से Bollywood फिर से जिंदा हो गया। लेकिन इसकी कॉपी करने की आदत अभी भी नहीं गई, इसलिए मैं आपको कुछ ऐसी कॉपीड मूवीज़ के बारे में बताऊंगा जिसे देख आप भी हैरान हो जाओगे। नंबर एक, दिल बेचारा। ये मूवी सुशांत सिंह राजपूत की लास्ट मूवी थी जो उनकी डेथ के बाद रिलीज की गई थी। जिन लोगों ने ये मूवी देखी है वो जानते हैं ये मूवी एक बीमार लड़की के बारे में है जिससे एक लड़की को बहुत प्यार हो जाता है। इस मूवी की स्टोरी को the fault in a star नाम की एक नोवेल से लिया गया है, जिसके ऊपर Hollywood में भी एक मूवी बनी थी। नेक्स्ट मूवी भी बहुत ज़्यादा फेमस हुई थी, लेकिन लोगों ने इसके लिए बहुत ज़्यादा बॉयकॉट ट्रेंड चलाया था और इसका नाम है lalsinghchadhha, जिसे फॉरेस्ट गम नाम की एक मूवी से लिया गया है जिसे 1994 में रिलीज किया गया था। लेकिन कॉपीड मूवी के साथ साथ जिसे बहुत हेट किया गया है, तो इस मूवी का नाम है aadipurush, जिसके वीएफएक्स देखकर तो लोग सच में पागल हो गए थे। लेकिन इस मूवी के इतने सारे सीन्स Hollywood से कॉपीड है जिसे आप साफ साफ देख सकते हो। जैसे आप देख सकते हो कि ये अवेंजर्स मूवी से लिया गया है और रावण की लंका को एंच कार्ड से लिया गया है और ये पानी में बैठने वाला सीन ब्लू भी, भी क्रिस हेम्सवर्थ की एक्सट्रैक्शन मूवी से लिया गया है। लेकिन सब में एक चीज कॉमन आपने नोटिस की है कि ये सारे सीन्स जिन मूवी से लिए हैं उन सब में क्रिस हेम्सवर्थ है। सिद्धार्थ मल्होत्रा वैसे तो एक बहुत ही टैलेंटेड एक्टर हैं जिन्होंने शेरशाह और एक बिलियन जैसे हिट फिल्म्स दी हैं, लेकिन इनके ऐसी मूवी थी जिसका सॉन्ग तो बहुत हिट हुआ था, लेकिन मूवी नहीं चली, जिसका नाम है thankgod, जिसमें अजय देवगन भी थे। इस मूवी में सिद्धार्थ बहुत ही ईगो वाले इंसान होते हैं जिनका एक्सीडेंट हो जाता है, जिसके बाद गॉड उनके साथ हेवन और हेल में जाने के लिए उनके साथ एक गेम खेलते हैं। और इस मूवी के इंस्पिरेशन डेनिश मूवी यानी कि एक डेनमार्क की मूवी what goes around से ली गई है। नेक्स्ट मूवी है kgf. इस फिल्म का कोई स्पेसिफिक वीएफएक्स क्लिप तो नहीं है क्योंकि इस फिल्म में भी पुष्पा की है तेरे पास छोटे मोटे जगह पर वीएफएक्स का उसे किया गया है, जैसे कि इसके सेट को काफी हल्का वीएफएक्स के साथ साथ इसको रियल लाइफ में भी बनाया गया था। और जैसा कि ये तो आपको पता ही होगा, kgf में जो अधिग्रहण बाकी के कैरेक्टर्स हैं वो वॉकिंग सीरीज और काफी हैं। भटियारो, क्या तुम्हें ये पता है कि कई सोर्सेस का अकॉर्डिंग kgf का जो म्यूजिक है ना उसके भी इंस्पिरेशन हाल ही में अवतार मूवी के फर्स्ट पार्ट जो कि 2009 में रिलीज हुई थी उसके बैकग्राउंड म्यूजिक से ली गई है। और यार इसकी एडिटिंग में सबसे ज्यादा तारीफ हुई है वो ग्रेडिंग मतलब काफी कमाल का था, जिसके अभी हम बिहाइंड दी सीन को देखने वाले हैं। जैसे कि ये जो लाइन वाला सीन है जो कि बहुत ही ज्यादा कमाल का था, जिसमें लैंड काफी ज्यादा रियलिस्टिक लग रहा था, लेकिन यार इसे बनाने के लिए बहुत ही ज्यादा मेहनत की गई थी, जैसे कि इसे तीन अलग अलग पार्ट में शूट किया गया था।